हमारे साथ बोकारों के वरिष्ट आयरुवेदिक चिकित सक डॉक्टर राजिस पाठक जी है आई उनसे करते हैं बातचीत और जानेंगे दातों में पिलापन से होने वाले समस्या से निजात पाने के लिए क्या घरेलू नुसके अपनाये जा सकते हैं मैं डॉक्टर राजिस, M.D. आयरुवेदा, बोकारों से, आजकर दातों के समस्या लोगों बढ़ती जा रहे हैं चाहे वो बच्चे हों, जवान हों, किसोरा वस्ता में हों या भुजूर हों पिला होना, इसना मुख्य कारण है दातों के सफाई आजकर बच्चे चॉक्लेट बहुत खा रहे हैं, फास्वट बहुत खा रहे हैं, इसे दात की कमजूरी बढ़ती जा रही है, इना मिल्ट हिस्ता जा रहा है और उसमें दाद हो जाता है एक जो कॉंसेट पहले होता थाmarत में सूने से पहले τοat के डाट के स्ञेस करना वह आज के डेट में खत्म हो चूंगा है कारण है औरल रुटिन मेंटेन लोग नहीं कर रहा है इंफेट्शन होता है कल्सियम की कमी होती है जिसे करण टेड़ा होना शुरू हो जाता है बढ़ियां उपाय है बेकिन सोडा में थोड़ा सा नीबू का रस निचोड़कर अगर हम लोग तो ढंट से सुबह साम बरस करें तो उसलिए पिलापन खत्म हो जाता है आज के लोग गुटका होगे चुना यूज करें तो कल्सियम को पूरा के नहीं मदद करता है इस और इसका घरेलू उपाय है नीम का च्छाल लॉंग बबूल ट्रचाल और आपका लॉंग यह से मिलाक हैं लोग एरपारी की पॉडर बनाकर सुबह साम और दात को की मालिस करें तो इसमें बहुत ही अच् हैं तो हल्दी सरसोका तेल और नमक तीनों मिलाकर रात मेरवर दात में जरूर रवस से मालिस करें उसे दातों के सारे समस्या दूर हो जाएगी